जो दिखने में बहुत ही गंदा लग रहा है दिखाने बाली हों इमेल से बहुत रठती हो को दिखा देते हैं बटरफ्लाइ और कुछ फ्लावर में ने रात की परी है गाइज गूद इबनिंग वेल्कम बैक टुदा चैनल यह ब ऐसा था झड़आ चोंडौन वीट बहुत ऐसा ने वाली हो जो दिखने में बहुत ही अच्छा होता है यह मीशो से ड्रीवरी हुआ और मैं सच में वेट नहीं कर सकती थी इसलिए पहले ही इसको खोल के देख लिया है और अब यह आप लोगों को दिखाने वाली हो और इसका डिवीव भी देने वाली हो क्योंकि आप लोगों को भी जरूत होगा दिवारी के लिए शॉपिंग करना तो यह है पहला पैकेट जो यह ना बहुत सारे साइजेस में मिलते हैं आप लोगों को साइज लग सकता है कि इसका प्राइस कम यह ज्यादा क्यू है एक्चल में इसका लेंथ वाइज इसका प्राइस कम और ज्यादा होते रहते हैं मैंने 5 फीट का लेंथ में लिया है देख सकते हो बहुत ही बड़ा ह तो इसका प्राइस पड़ा 293 वो भी 7 पिसस का मैंने पहले ही पर्चेस किया है बहुत सारा लाइट्स जिसके साथ यह एक लाइन लाइट्स का एंड एक लाइन अगर ऐसे देंगे ना तो दिखने में बहुत ही कुपसुरत लगेगा कैसा लगेगा वो तो मैं जरूर है और अभी मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूं यह देखिए यह है ऐसा एक डोर हेंगिंग मैटेरियल जो दिखने में बहुत ही कुपसुरत है और सथ में जब मैंने यह पर्चेस किया था तब मुझे आइडिया नहीं था कि यह इतना खुपसुरत होने वाला है लेकि तो जाते हो कुछ देकोरेशन बाला पीषिस कर इतना कुछ ऐसा हूं दोगे खरीद सकते हो बहुत य बहुत य बहुत ही आच्या है चा उलना कि कहिर आ यह यह घर कोबैस किना इन्हानित कर दुप हर ने में बहुत मदत करेगा इतना खुबसुरत है और उसी के साथ मैंने लोकल मार्केट से पर्चेस किया था एक चीज एही पर बता दू मैं साड़े इंसेक्स एंड अनिमेल से बहुत रड़ती हूँ मुझे फोबिया है उस चीज से लेकिन फिर भी दिवाल ही आ रहे है तो उस टहें पर नया नया चीज लाना मेरा शौक है आप लोको कभी होगा तो इसलिए मैंने लाया है एक इंसेक्ट जो कुछ इस तरीके का देखता है एक्शन में यह है टुथ ब्रास रखने वाला होल्डर लेकिन इसको आप बहुत पर्पस में ही बूस कर सकते हो मतलब यह है माल्टी पर्पस एक होल्डर इसके अंदर फूल भी आप लोग रख सकते हो और इसके पीछे ऐसे तीन एयर सेक्शन बाला चीज दिया हुआ है जो इजी ली कहीं पर भी पर सकता है आईए आप लोगों को दिखा देते यह देखिए यह हुआ चीज और यह मैंन अगर मैं इसको भी निकलना चाहो तो बहुत ही मैनत करना पड़ेगा जो मैं नहीं करने वाली मैंने आप लोगों को दिखा रहा था कि मैंने मीशो से लिया है दो कैनल होल्डर जो इधर रखा हुआ है दिखने में ऐसे यह बहुत खुबश्रत है लेकिन आज मैं इसका डेम यह इसको जला दिया और दूसरे को भी जला दिया अभी इसको प्लेस करूँगी इसके लिए केंडल होल्डर ले लिया है मैंने इसके पीछे ऐसे एक ऐसे एक candle holder बता है जो मैंने निकाल लिया है इसके अंदर जाएगा ये candle और अभी मैं इसको प्लेस करूँगी इसके अंदर इसके अंदर तो एक तो fixed हो गया है अभी दूसरे को भी fixed कर देती हूँ तो ये देखिए ये कुछ इस तरीके का दिखेगा जब ये light लगाओंगी न तब ये और भी ज़्यादा खुबसरत लगने बाला है मुझे पता है लेकिन फिलहाल के लिए उसके लिए आप लोगों को put करना पड़ेगा और मैं थोड़ा light को off करके दिखाती हूँ ये दिखने में कितना खुबसरत लगता है ये देखिए ये है एक और ये है दो कैसी लगडी हूँ में रात की परी जब रहे है जब रहे है बहुत ही उपसुरत लग रहा है दिखने में तो गाइस मैं तो पुझा बहुत इंज़ कर रहे हूं आप लोग भी पुझा बहुत इंज़ कीजिए मेरा ड्रेस अप लोगों को कैसा लगा जबर बताना ये मेरा एक नाया आउटफिट है जो मैंने आज पहना है और विंटर सीजन अभी थोड़ा थोड़ा आ गया है कम्पेटली नहीं आया है फिर भी मैंने खड़ी लिया है अपने लिए दो घर में पहनने वाला स्लीपर जो बहुती कुपसुरत है दिखने में इसका कलर है पिंक और इसमें बटरफ्लाइ और कुछ फ्लावर मोटीव है और बहुती कम्पेटबल है ऐसे अगर आप भी चाहते हो अपना विंटर सीजन को और अपना दिवाली को स्पेशल बनाना आप भी कर सकते हो मेरे जैसा ऐसा छोटा-छोटा शॉपिंग आज का शॉपिंग मीशो हॉल अगर आप लोगों का अच्छे लगा है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत फूलिएगा अफिर विडियो के साथ तब तक के लिए टादा गाइस